बॉलिवूर्ड एक्टर सनी देवल और एक्टरस हिमा मालिनी दोनों ने लोगसफ़ चुनाव 2019 में बंपर फोटों के साथ जीत हासिल की थी धर्मेंदर के बेटे सनी देवल ने पंजाब के गुल दासपूर से और हेमा मालिनी ने यूपी के मतुरा से चुनाव लड़ा था और दोनों ने ही भारी मतों के साथ चीत का परचम रह राया था लेकिन चुनाव जीतने के बाद भी एकी परिवार के दो सदस से संसद में एक साथ नहीं बैठेंगे जी हाँ आपने सही सुना सनी देवल अपनी सौतेली मा हेमा मालिनी के साथ संसद में एक साथ नहीं बैठेंगे तो क्या ये पारिवारिक रिष्टों का खटास है जो हमें संसद तक देखने को मिलेगा या यूं कहें कि सनी के परिटिकल करियर से खुश नहीं है हेमा माले में आखिर क्या ऐसी वज़े है कि एक ही परिवार के दो लोग संसद में एक साथ नहीं बैठेंगे आईए आपको बताते हैं इसके पीछे की वज़े दरसल दोनों के संसद में एक साथ नहीं बैठने के पीछे दोनों के रिष्टों की खटास नहीं बलकि संसद के कुछ नियम है जी हाँ जैसा कि आप सभी जानते हैं हिमा मालनी सीनिर संसद हैं और सनी देवल के लिए पहली बार होगा जब वह संसद में कदम रखेंगे ऐसे में नियमों के अनुसार हिमा संसद में आगे की तरफ मौजूद सीटों में से किसी एक पर बैठेंगी जबकि सनी देवल को पीछे की सीटों में से किसी एक पर ही जगर मिलेगी सुपरस्टार सनी देवल ने पने पॉलिटिकल कर्यर के शुरुआत पंजाब के गुर्दासपूर लोकसभर सीट से जीत कर की है गुर्दासपूर में सनी के धाई किलो का हाथ कॉंग्रस पर काफी भाड़ी पड़ा था तो वहीं उनकी स्वातेली मां हेमा मालेनी ने भी यूपी की मतुरा सीट से दूसी बार जीत हासिल की थी वेल ऐसे में जहाँ एक तरफ संसद के नियमों के अनुसार सनी देवल और हिमा मालेनी अलग-अलग बैठेंगे तो वहीं दूसरी तरफ संसद में आते और जाते वक्त जब यह एक दूसरे को फेस करेंगे तब इन दोनों का रियाक्शन कैसा होता है इस पर पूरे देश की नज़र रहेगी